हेलो ट्रेडर्स, कल टेंथ ऑफ जनवरी ट्यूसडे निफ्टी और बैंक निफ्टी के की लेवल्स देख लेते हैं। निफ्टी ने काफ़ी अच्छा रिट्रेसमेंट दे के रैली दी है आज और एक्सपेक्ट कर रहा हूं कि अगर हम 18,100 के ऊपर रहते हैं तो अच्छी बाइंग ऑन डिप्स की अपॉर्चुनिटीज़ हमें मिल सकती हैं। स्पेशली अगर 18,140 के लेवल्स ब्रेक होते हैं तो 18,230 के लेवल्स के लिए कल हम प्ले कर सकते हैं। सेलिंग हम सिर्फ दो ही कंडीशंस में करेंगे, हमारी ओपनिंग 18,140 के आसपास हो और हल्का सा ऊपर जाके रिजेक्ट हो और 18,130 का लेवल ब्रेक हो, या फिर ऊपर कहीं पर भी हमको 18,200 के आसपास रिजेक्शन मिलता है और 8 EMA के नीचे क्लोजिंग मिलना शुरू होती है तो रिट्रेसमेंट्स के बाद हम सेलिंग की कोशिश करेंगे, एल्स सिर्फ बाइंग ऑन डिप्स बनी रहेगी। निफ्टी में अगर आपका सीपीआर भी ब्रेक हो जाता है तो भी अच्छे सपोर्ट्स हैं, तो सेल अपॉर्चुनिटीज़ के बजाय बाइंग ऑन डिप्स ढूंढना ज़्यादा बेटर है। बैंक निफ्टी की बात करते हैं तो बैंक निफ्टी के पास भी काफ़ी अच्छे सपोर्ट्स हैं 42,550 60 की रेंज में। जब भी इन लेवल्स पर आता है हम बाइंग ऑन डिप्स कर सकते हैं। इसमें भी सेम हम सेलिंग की कोशिश तभी करेंगे जब हम 42,700 के अराउंड एक रिजेक्शन फेस करें और 8 EMA के नीचे जाएं, हम तब सेल कर सकते हैं for the target of 42,550 60 rupees, या फिर 42,800 के आसपास अगर हमें कहीं रिजेक्शन मिल रहा है और हम 8 EMA के नीचे ट्रेड करते हैं तो ही हम सेल करेंगे, एल्स बैंक निफ्टी में भी बाइंग ऑन डिप्स रहेगी। अगर हम 42,700 के ऊपर ट्रेड करना स्टार्ट करते हैं आफ्टर अ रिट्रेसमेंट तो हम 42,900 के टारगेट्स के लिए आराम से प्ले कर सकते हैं। एक्सपेक्टेड है कि कल थोड़ा सा एक रेंज एक्सपेंशन हो सकता है बैंक निफ्टी में। सो कल इसी एनालिसिस के हिसाब से सुबह नाइन ओ क्लॉक लाइव मिलते हैं, कुछ अच्छे ट्रेड्स लेने की कोशिश करेंगे। तब तक के लिए enjoy your evening and bye bye.